हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम स्टडी करेंगे chapter number 3 shares and dividend, third topic of unit number 1 commercial mathematics. Commercial mathematics covers 3 topics, GST, banking and shares and dividend. GST और बैंकिंग पर वीडियोस मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। आज की वीडियो में हम shares and dividends स्टडी करेंगे। इस टॉपिक से आपके बोर्ड एग्जाम में आपको 3 मार्क्स का क्वेश्चन मिलेगा। अगर आप चैप्टर वाइज मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन देखना चाहते हैं, किस चैप्टर से कितने मार्क्स का क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम्स में मिलता है, तो इस पर भी वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं shares and dividends. ये जो टॉपिक है ये बोर्ड एग्जाम 2022 में डिलीटेड है ड्यू टू कोरोना, उसमें रिड्यूस्ड हुआ था सिलेबस। लेकिन अगर CISCE की वेबसाइट में हम सिलेबस फॉर 2023 बोर्ड एग्जाम्स देखेंगे तो कोई भी टॉपिक डिलीटेड नहीं है, पूरा का पूरा सिलेबस है जो हमें 2023 के बोर्ड एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं shares and dividends. सबसे पहले इसमें हम Shares के बारे में स्टडी करेंगे। वैसे तो shares and dividends अपने आप में बहुत ही वाइड टॉपिक है, लेकिन 10th क्लास के सिलेबस में इसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स ही हैं, तो उन्हीं को हम स्टडी करेंगे। Shares आप लोगों ने अपने फैमिली में, अपने टीवी पर, न्यूज़पेपर में जरूर सुना होगा। कंपनी के Shares खरीदे जाते हैं, बेचे जाते हैं, शेयर मार्केट में इसका बिजनेस होता है, ट्रेडिंग की जाती है, तो वही Shares हैं जिसको हमें इस चैप्टर में स्टडी करना है। अब देखिए Shares होता क्या है। सपोज एक पर्सन है, उसको अपना बिजनेस स्टार्ट करना है, अपनी कोई कंपनी स्टार्ट करनी है, और उस कंपनी को स्टार्ट करने के लिए उसकी फंड रिक्वायरमेंट है 50 लैक्स। कंपनी स्टार्ट करनी है, अदरवाइज कोई एस्टेब्लिश्ड कंपनी है उसको अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए फंड की रिक्वायरमेंट हो सकती है। तो अब इस पर्सन के पास जो अवेलेबल फंड है वो 20 लैक्स का है, तो जो इसकी रिमेनिंग रिक्वायरमेंट है 30 लैक्स की, इसको ये पूरा करेगा थ्रू Shares. अब इस 30 लैक्स को कंप्लीट करने के लिए जो भी इसका बिजनेस प्लान है वो इसका एडवर्टाइजमेंट देगा और साथ ही इसकी छोटे-छोटे Shares इसके डिस्ट्रीब्यूट करेगा मार्केट में। सपोज इसने अपनी शेयर की कॉस्ट 300 रुपीज रखी है, एक शेयर की कॉस्ट 300 रुपीज रखी है, तो इन Shares से ये 30 लैक्स का फंड कंप्लीट करना चाहता है। इट मींस ये 10,000 Shares ओपन करेगा मार्केट में, ईच ऑफ रुपीज 300। अब कोई भी पर्सन एक्स वाई जेड, आप हैं, मैं हूं, कोई और है, वो इन Shares को परचेज कर सकता है अगर उसे इसका बिजनेस प्लान पसंद आए।
कोई भी पर्सन वन शेयर परचेज कर सकता है, टू कर सकता है, थ्री कर सकता है, जितने वो चाहे, टेन, टेन थाउजेंड, जितने शेयर चाहे वो परचेज कर सकता है। ईच ऑफ कॉस्ट थ्री हंड्रेड रुपीज, जितना भी मनी उसको इन्वेस्ट करना है। अब इसने अपने टेन थाउजेंड के टेन थाउजेंड Shares मार्केट में सेल आउट किए और अपना फंड कलेक्ट कर लिया थर्टी लैक्स का। तो अब इसके पास जो इसको बिजनेस के लिए रिक्वायर्ड थी फंड, रिक्वायर्ड मनी थी, वो इसके पास हो गई। इसने अपना बिजनेस स्टार्ट कर दिया। सपोज इसकी कंपनी profit में जाती है, अगर इसकी कंपनी profit में जाती है, अच्छा परफॉर्म करेगी, तो जो शेयर कॉस्ट होगी वो मार्केट वैल्यू के अकॉर्डिंग इंक्रीज हो जाएगी। सपोज इसकी अब आज की डेट में इसकी शेयर कॉस्ट हो गई थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज। तो जो शेयर होल्डर था, शेयर होल्डर उस पर्सन को कहते हैं जो शेयर खरीदता है। वो शेयर होल्डर अगर इस टाइम पर अपने Shares बेचे, वो कंपनी को भी बेच सकता है। वो कंपनी को अपने शेयर जो उसने कंपनी से खरीदे थे वो शेयर वापस कंपनी को ही सेल आउट कर सकता है। तो कंपनी उससे इस टाइम शेयर खरीदेगी एट रुपीज थ्री हंड्रेड फिफ्टी, मीन्स एक शेयर पर उसको फिफ्टी रुपीज का profit होगा। तो इस तरीके से जो शेयर होल्डर है वो अपनी अर्निंग को बढ़ा सकता है। इस प्रोसेस में दोनों का फायदा हुआ, जिसने कंपनी स्टार्ट करी उसको रिक्वायर्ड मनी मिल गई जिससे उसने अपने बिजनेस को स्टार्ट किया या आगे बढ़ाया, और जो शेयर होल्डर था उसके हाथ में पैसा था लेकिन वो अपना टाइम और अपनी एनर्जी नहीं लगाना चाहता था, तो विदाउट एंगेजिंग हिज और हर टाइम एंड एनर्जी उसको भी profit मिल गया। वो जब चाहे, जब मार्केट अप हो उस कंपनी का, अपने शेयर बेच सकता है और profit अपना गेन कर सकता है। शेयर होल्डर की अर्निंग केवल शेयर बेचने से ही नहीं होती है, second in the form of dividend भी उसको annual income होती है। Dividend के बारे में अब अभी हम थोड़ी देर में स्टडी करेंगे, पहले कुछ टर्मिनोलॉजी है उनको देख लेते हैं, उसके बाद हम स्टडी करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल जो फर्स्ट टर्म हमें इसमें स्टडी करनी है that is face value of share. Face value को नॉमिनल वैल्यू भी कहते हैं, रजिस्टर वैल्यू भी इसी के लिए यूज होता है वर्ड, और printed value. Face value of a share means जो ओरिजिनल कॉस्ट है शेयर की, जिस पर स्टार्टिंग में कंपनी ने अपने शेयर बांटे थे, सेल आउट किए थे, that is face value of the share. ये कभी भी चेंज नहीं होती है। स्टार्टिंग में जो उसने अपने शेयर की कॉस्ट डिसाइड की थी, that is face value, nominal value, register value और printed value. Starting cost you can say.
सेकेंड टर्मिनोलॉजी इसमें यूज होती है market value of a share. Market value के लिए सेकेंड नेम है कैश वैल्यू। ये टाइम टू टाइम चेंज होती रहेगी। मार्केट वैल्यू होती है आज की डेट में जो शेयर की मार्केट में कॉस्ट है। अगर कंपनी ऊपर जाती है तो मार्केट वैल्यू बढ़ नॉमिनल कॉस्ट से ज्यादा होती है, अगर कंपनी लॉस में जाती है तो मार्केट वैल्यू नॉमिनल वैल्यू से लेस होती है। Present value of the share is market value. Next जो टर्मिनोलॉजी आपको इसमें देखने को मिलेगी क्वेश्चंस में, अब देखिए जो भी कंपनी है उसमें थ्री पॉसिबिलिटीज हैं आफ्टर सम टाइम। या तो वो कंपनी profit में होगी, या फिर वो company no profit no loss में होगी, और या फिर वो कंपनी लॉस में चलेगी आफ्टर सम टाइम। तो फर्स्ट केस, अगर कंपनी की कंपनी profit में जा रही है तो उसको शेयर मार्केट में कहा जाएगा above par, company is working above par, और उस केस में कहा जाएगा कि its share are available at premium. Suppose किसी कंपनी ने 300 की कॉस्ट पर अपने Shares ओपन किए थे, means this is the face value of share, और आफ्टर वन ईयर जब वो profit में चल रही है तो उसके शेयर की कॉस्ट 350 रुपीज है। 2020 में सपोज कंपनी स्टार्ट हुई थी और 21 में उसकी शेयर कॉस्ट 350 है, तो कोई पर्सन अगर 2021 में उसके Shares परचेज करना चाहता है तो उसको शेयर के लिए 350 रुपीज पे करने होंगे, और उस टाइम कहा जाएगा कि shares are available at, at the premium of 50 rupees. Now second case, अगर कंपनी नो लॉस और नो profit में चल रही है तो उसको कहा जाएगा company is working at par, और इस केस में जो शेयर की मार्केट वैल्यू होगी वो उसकी नॉमिनल वैल्यू के इक्वल होगी। अबव पार में मार्केट वैल्यू नॉमिनल वैल्यू से ज्यादा होगी। थर्ड केस, अगर कंपनी लॉस में चल रही है तो कहा जाएगा company is working below par, and in this situation its shares are available at discount. Means suppose 2022 में इसी कंपनी का शेयर 295 का हो गया, तो जो पर्सन 22 में इसके Shares खरीदेगा उसको 295 फॉर वन शेयर पे करना होगा, और उस टाइम पे कहा जाएगा कि shares are available at discount rupees five. Next इसमें हमें देखना है dividend.
Dividend क्या होता है? सपोज कोई कंपनी profit में चल रही है तो जो कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं वो डिसाइड करते हैं कि कंपनी को एनुअली सपोज टेन थाउजेंड का profit हुआ है तो वो ये डिसाइड करेंगे कि इस टेन थाउजेंड में से कितना पार्ट हम कंपनी के फर्दर प्रोग्रेस में, इसको आगे बढ़ाने में यूज करेंगे, और जो रिमेनिंग पार्ट होगा वो कंपनी अपने शेयर होल्डर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देती है। This is known as dividend. Dividend के से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स हैं जो हमें ध्यान रखने हैं। फर्स्ट, dividend एनुअली पे होता है। This is annual income of share holder. Once in a year dividend pay होगा शेयर होल्डर को। सेकेंड पॉइंट है कि dividend is always calculated on face value. जैसे देखिए ये वाला एग्जाम्पल हम कंसीडर कर रहे थे, यहां पर फिफ्टी रुपीज का profit हुआ है, लेकिन dividend जो हम कैलकुलेट करेंगे वो हम मार्केट वैल्यू पर नहीं कैलकुलेट होगा, वो हमेशा जो कंपनी के शेयर की face value थी उसके ऊपर कैलकुलेट किया जाएगा। और dividend में क्वेश्चन में आपको dividend के लिए उसका रेट ऑफ dividend गिवन होगा कि किस रेट से dividend दिया जाएगा, मींस परसेंटेज के फॉर्म में गिवन होगा। सपोज फाइव परसेंट dividend दिया जा रहा है, it means dividend on one share that will be five percent of face value. अब जिस शेयर होल्डर के पास जितने Shares हैं उसके मल्टीप्लाई मल्टीपल्स में उसको dividend मिल जाएगा। वन शेयर पर dividend ये है, अगर हंड्रेड शेयर है तो इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई हो जाएगा। This will be annual income of share holder. अगर कोई शेयर होल्डर अपने Shares बेच देता है कंपनी को वापस, तो वो उसकी पार्टनरशिप कंपनी में खत्म हो जाती है, उसके बाद उसको कंपनी से कोई भी बेनिफिट नहीं मिलेगा। लेकिन अगर वो Shares को होल्ड करे रहता है तो वो तो उसको गेन हो ही रहा है, जो profit है वो तो वो कभी भी अपने शेयर को बेच करके ले सकता है, उसको dividend की फॉर्म में annual income भी मिलती रहेगी। अब देखिए अगर इसके क्वेश्चंस हमको सॉल्व करने हैं तो उसका एक तरीका तो ये है कि हम इसकी प्रोसेस समझ लें। देखिए इसके क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए टू मेथड्स हैं। फर्स्ट मेथड है कि आप इसकी प्रोसेस को अच्छे से समझ लें और सिंपल profit एंड लॉस की क्वेश्चंस की तरह इसको सॉल्व करें। सेकेंड प्रोसेस है कि इसके जो फॉर्मूले हैं हम वो अप्लाई करें।
वैसे मेरा सजेशन तो ये है कि आप इसको सिंपल कमर्शियल मैथमेटिक्स के प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स के तरह इसको सॉल्व करें, लेकिन फॉर्मूले भी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ और आप फिर डिसाइड करिएगा कि आपको फॉर्मूला अप्लाई करना है या फिर आपको कमर्शियल मैथ्स की तरह एक डेल हम जो अपने प्रैक्टिकल लाइफ में करते हैं लेन देन उसके फॉर्म में क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो देखते हैं मेन फॉर्मूले। अब देखिए फर्स्ट फॉर्मूला है to calculate money invested. Suppose कोई पर्सन है, आप हैं, मैं हूं, हमें अपना टेन थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट करना है Shares में, तो कैसे किया जाएगा? अब हम जिस कंपनी की शेयर खरीदना चाहते हैं वो कम, वो हमें शेयर मिलेगा मार्केट वैल्यू पर। सपोज उसकी मार्केट वैल्यू आज वन थाउजेंड रुपीज है, तो हमें टेन थाउजेंड इन्वेस्ट करना है। इट मीन्स हम उस कंपनी के कितने Shares लेंगे? टेन Shares लेंगे। तो मनी इन्वेस्टेड अगर कैलकुलेट करनी है तो नंबर ऑफ Shares को मल्टीप्लाई कर देंगे मार्केट कॉस्ट ऑफ वन share. तो आप इसको लर्न करना चाहते हैं तो लर्न कर लीजिए, और सिंपली आप समझ के करना चाहें तो आपको फॉर्मूला लर्न करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। अब इसी फॉर्मूले से देखिए नंबर ऑफ Shares अगर हमें कैलकुलेट करना है तो number of shares will be equal to money invested upon market value of one share. Next formula आता है dividend कैलकुलेट करने के लिए। इसको आप केयरफुली देखिए। अभी जो मैंने आपके साथ dividend शेयर किया है, अगर आप उसे समझेंगे तो मैंने आपसे अभी शेयर किया है कि dividend हमें हमेशा गिवन होगा परसेंटेज में। तो सपोज एक्स परसेंट dividend कोई कंपनी दे रही है, means dividend will be equal to x upon hundred, और dividend is always applicable on face value. X upon 100 multiply by face value of one share, that will be dividend on one share. और अगर आपको टोटल dividend कैलकुलेट करना है तो नंबर ऑफ Shares से इसकी मल्टीप्लाई कर दीजिए। भाई एक शेयर पे dividend अगर टेन रुपीज मिल रहा है तो फिफ्टीन Shares पे कितना मिलेगा? फिफ्टीन into ten, that will be one hundred fifty. तो ये तीन फॉर्मूले हैं। अगर यहाँ एन से मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल dividend मिलेगा, और अगर एन से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे then dividend on one share मिलेगा हमें। तो ये तीन फॉर्मूले हैं, आप, अ, फॉर्मूला भी अप्लाई कर सकते हैं क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए और डायरेक्ट भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं exercise three A selina concise mathematics की। First question, how much money will be required to buy four hundred rupees twelve point five shares. देखिए ये मैंने आपके साथ अभी शेयर किया था कि इस फॉर्म में हमें लिखा हुआ है, it means this is the face value of share. आज की डेट में हमें इस वेल, इस इस कॉस्ट में शेयर नहीं मिलेगा। ये थी उसकी नॉमिनल वैल्यू जब कंपनी ने शेयर ओपन किए थे। And today share is available at premium rupees 1. Premium given है, it means profit में जा रही है, तो उसकी शेयर कॉस्ट इंक्रीज होगी। Face value of share is rupees 12.50. Market value कितनी हो जाएगी? प्रीमियम है, it means add होगा, डिस्काउंट होता तो हम माइनस करते। मींस आज की डेट में अगर उस कंपनी का शेयर आप लेना चाहेंगे तो cost of one share is 13 rupees 50 पैसा। और हमें जो पर्सन है वो कितने शेयर खरीदना चाहता है? 400, तो कितनी मनी उसको रिक्वायर्ड होगी? तो मनी आप चाहे तो फॉर्मूला अप्लाई करिए या फिर डायरेक्ट आप कर सकते हैं। भाई एक शेयर परचेज करना है तो 13 रुपीज 50 पैसा रिक्वायर्ड है, तो 400 शेयर्स अगर खरीदने हैं तो कितनी मनी रिक्वायर्ड होगी? Money required will be equal to 400 multiply by 13.50, rupees 5400. Question number 2, how much money will be required to buy 250 shares? These are number of shares. Rupees 15 shares. This is the nominal value, face value of share at a discount rupees 1.50. Discount means loss में कंपनी जा रही है, उसका शेयर डाउन हो गया है। Face value of one share is rupees 15. Then market value will be, discount means minus करेंगे हम इसको, that is 13 rupees 50 paisa. Then money required to buy 250 shares, 250 multiply by rupees 13.50, cost of one share is this. Money required is 3,375. Question number 3, a person buys 120 shares. Number of shares are 120 at a nominal value of rupees 40 each. This is the nominal value which he sells at rupees 42.50. उसने 40 rupees का शेयर परचेज किया था और जब कंपनी profit में चल रही थी तो उस टाइम पे 42 रुपीज 50 पैसा जब कॉस्ट थी वन शेयर के, उसने सेल कर दिए। Find his profit and profit percent. अब देखिए इसके लिए आप फॉर्मूला अप्लाई करना चाहें फॉर्मूला अप्लाई करिए, अदरवाइज आप देखिए उसने 120 shares परचेज किए थे, 40 रुपीज कॉस्ट थी वन शेयर की, मींस जो मनी इन्वेस्टेड थी उसकी।
उसने नॉमिनल वैल्यू पर ही परचेज किए थे, गिवन है क्वेश्चन में। तो मनी इन्वेस्टेड 120 मल्टीप्लाई बाय 40, 4800 रुपीज। अब उसने जब सेल किया उस टाइम शेयर की कॉस्ट थी 42 रुपीज 50 पैसा। Market value of one share is rupees 42.5 and market value of 120 shares जो उसको सेल आउट करने हैं that will be 120 multiply by 42.50 means आज की डेट में जब वो अपने शेयर सेल आउट कर रहा है तो उसको कॉस्ट मिलेगी 5100 रुपीज। तो उसका profit कितना होगा? 5100 माइनस 4800 मीन्स रुपीज 300। सेकेंड हमें कैलकुलेट करना है profit परसेंट। तो profit परसेंट के लिए आप जो हम profit लॉस के क्वेश्चंस करते थे बिल्कुल वही वाला फॉर्मूला हम अप्लाई करेंगे। Profit upon money invested multiply by 100। उसमें हम यूज करते थे profit अपॉन सीपी इंटू 100। तो आप चाहें तो अपने फॉर्मूले की लिस्ट में इसको भी ऐड कर सकते हैं। In this question profit is rupees 300, money invested is 4800, then profit percent will be 6.25%। Profit percent जब भी कैलकुलेट करेंगे तो टोटल profit और टोटल मनी इन्वेस्टेड हम यहां पर मेंशन करेंगे। Profit परसेंट एक शेयर पर कैलकुलेट नहीं किया जाएगा। आप टोटल profit अगर कैलकुलेट कर रहे हैं तो, तो आप ये भी कर सकते हैं कि इसी क्वेश्चन में कि भाई एक शेयर उसने 40 रुपीज का परचेज किया था और 42.5 का उसने सेल आउट कर दिया, मींस उसको एक शेयर से 2.50 profit हुआ और उसके पास 120 shares थे तो टोटल profit उसका हो गया 120 multiply by 2.50, that is equal to 300। Next question, question number 4, find the cost of 85 shares of rupees 60 each when quoted at 63.250, means this is the face value of share और आज की डेट में जो कोट हुआ हुआ है उसका प्राइस that is ये, ये मार्केट वैल्यू गिवन है हमें। तो आज की डेट में अगर हमें 85 shares की कॉस्ट देखनी है तो इस कॉस्ट पे हमें एक शेयर मिलेगा। Number of shares 85 and market value of share of one share is rupees 63.25. Then Cost of 85 shares will be 85 multiplied by 63.250, 25 rupees. The cost of 85 shares is 5,376 rupees 25 paisa. Question number 5. A man invests rupees 800 in buying rupees 5 shares. This is the face value of share. And when they are selling at rupees at a premium of rupees 1.15, he sells all the shares. उसने rupees 5 यानी face value पर परचेज किए थे 800 रुपए के shares, और जब शेयर की कॉस्ट 1.15 के प्रीमियम पर थी, मींस मार्केट वैल्यू 5 प्लस 1.15 थी, तो उसने सारे shares अपने सेल आउट कर दिए। Find his profit and profit percent. तो सिंपल क्वेश्चन, profit कैसे फाइंड आउट करेंगे? उसने जो मनी इन्वेस्ट की थी शेयर खरीदने में और एक जो उसने सेल किए हैं, दोनों का जो डिफरेंस होगा वो उसका profit होगा। सबसे पहले हम इसमें नंबर ऑफ Shares कैलकुलेट करेंगे। भाई उसने 800 रुपए इन्वेस्ट किए थे और 5 रुपए के हिसाब से शेयर खरीदे थे, तो कितने Shares खरीदे? That will be equal to money invested upon cost of one share, that is 5. उसने जब 5 रुपीज का शेयर था तभी परचेज किए थे, मींस उसने 160 Shares परचेज किए थे। अब देखिए उसने जब बेचा है शेयर को उस टाइम मार्केट वैल्यू क्या थी शेयर की? उस टाइम शेयर था 1.15 के प्रीमियम पर, means the market value of one share is 6 rupees 15 paisa. अब देखिए एक शेयर को उसने 6 रुपीज 15 पैसा में सेल आउट किया है और टोटल उसने 160 Shares सेल आउट किए हैं। Then cost of 160 shares, that is 160 multiply by 6.15. Cost of 160 shares rupees 984. Now his profit, 984 के Shares बेचे हैं उसने और खरीदे थे 800 रुपए में, means profit is 184 rupees. Next हमें कैलकुलेट करना है profit percent, that will be 184. अब देखिए आप फॉर्मूला ना अप्लाई करना चाहें तो ये 184 रुपीज उसने अर्न किए हैं 800 रुपए पर। Then profit percent will be 184 divided by 800 and multiply by 100. Profit upon money invested into 100. Profit percent is 23.
Question number 6. Find the annual income derived from 125 rupees 120 shares paying 5% dividend. This is number of shares, this is face value of share and this is the rate of dividend. We have to find annual income from dividend. Number of shares 125, face value rupees 120, rate of dividend 5%. First of all, we are finding annual income of on one share, that is 5% of face value. Dividend हमेशा face value पर अप्लाई होगा, आपको रेट गिवन होगा और उसके अकॉर्डिंग आपको dividend ऑन वन share पहले कैलकुलेट करना है। 5% of face value means in this question 5 upon 100 into face value is 120 is rupees 6. Person have 125 shares. Income from one share is rupees 6, then total annual income of person 125 multiply by 6 rupees 750. आप इन दोनों स्टेप्स को कंबाइंड भी कर सकते हैं, आप इन दोनों को रिप्लेस कर सकते हैं। Total annual income 5% of face value, that is the income of one share and number of shares are 125, then total dividend will be equal to this rupees 750. You can replace these two steps by this one step. Answer is rupees 750. Now next question. Question number 7. A man invests rupees 3072 in a company paying 5% per annum, means this is the rate of dividend. His total investment is this. When it's rupees 10 share, this is the face value of the share, can be bought for rupees 16 each. Face value rupees 10 है और market value rupees 16 है। कमर्शियल मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस जब हम सॉल्व कर रहे हैं तो क्वेश्चन को आपको बहुत ध्यान से समझना है। अगर आपने क्वेश्चन को अच्छे से समझ लिया है तो आप उस क्वेश्चन को बहुत इजीली सॉल्व कर पाएंगे। अब देखिए, इस क्वेश्चन में कहा गया है किसी पर्सन ने रुपीज 3072 इन्वेस्ट किए हैं एक कंपनी में जो कि 5% dividend दे रही है, उसके शेयर की face value rupees 10 है और उसने जिस वक्त खरीदे हैं शेयर, बाय किए हैं, उस टाइम उस मार्केट वैल्यू शेयर की रुपीज 16 थी। मींस उसने जब इन्वेस्टमेंट किया है तो उसको रुपीज 16 का शेयर मिला है।
अब फर्स्ट पार्ट में हमसे कैलकुलेट करवा रहे हैं his annual income. Annual income means dividend. Rate of dividend is 5%, dividend is applicable on face value. तो सबसे पहले हमें देखिए नंबर ऑफ Shares इसमें फाइंड आउट करने होंगे। Total money invested, total money invested 3072 rupees and cost of one share, market value of one share is rupees 16, means number of share is equal to 3072 divided by 16. Number of shares 192. Now annual income अगर एक स्टेप में डायरेक्ट हम कैलकुलेट करें, then rate is 5% means annual income will be 5% of face value and total annual income, this is annual income through one share and a person have 192 shares, then his total annual income will be this multiply by 192. आप इसको चाहें तो दो स्टेप्स में भी कर सकते हैं। First of all calculate annual income by one share, that is this, and then total annual income multiply by number of shares. 5% means 5 upon 100 and, uh, face value is rupees 10. Dividend हम जब भी कैलकुलेट करेंगे तो face value पर एप्लीकेबल होगा, मार्केट वैल्यू पर एप्लीकेबल नहीं होगा। His annual income is 96 rupees. In second part, his percentage income on his investment. अगर उसने 96 रुपीज अर्न किए हैं तो कितने परसेंट उसने अर्न किया है, तो देखिए 3072 रुपीज उसने इन्वेस्ट किए थे और 96 उसका profit है। Then profit percent will be profit upon money invested multiply by 100. It is similar to profit percent, that is profit upon CP into 100. Percent 3.125%. Next question, question number 8. A man invests rupees 7,770 in a company paying 5% dividend when a share of nominal value rupees 100 sells at a premium of rupees 5. Nominal value 100 है, लेकिन जिस वक्त उस पर्सन ने इन्वेस्ट किया है, then market value of the share is 100 plus 5, 105. Premium में कंपनी profit में जा रही है और उसका शेयर अप होगा। We have to find the number of shares bought, that will be money invested upon Cost of one share, that is 105. Money invested rupees 7,770, face value of the share is rupees 100 and the market value is face value plus premium means 105. Now number of shares will be money invested divided by market value. Number of shares are 74. In second part we have to calculate annual income. Annual income means we have to calculate total dividend. Then annual income through one share, the rate of dividend is given 5%. Then income by one share will be 5% of face value and total income will be multiplied by this by number of shares in this question by 74. And the face value is rupees 100, means his annual income is rupees 370. In third part, we have to calculate percentage income, that will be equal to income divided by money invested multiply by 100. Percentage income will be equal to income divided by money invested multiply by 100. Income is 370 rupees, money invested 7,770. Percentage income is 4.76%. Question number 9. A man buys rupees 50 shares. Rupees 50 means this is the face value of share of a company paying 12% dividend. This is rate of dividend at a premium of rupees 10. Means the market value of the share will be 50 plus 10 rupees 60. आज की डेट में वो शेयर मार्केट में 60 rupees के रेट से अवेलेबल है। In first part, find the market value of 320 shares. Face value rupees 50, premium rupees 10, then market value of one share will be face value plus premium, means rupees 60. And we have to calculate market value of 320 shares, that is 320 multiplied by 60, 19,200 rupees. Means उस पर्सन ने 320 shares बाय किए हैं और 19,200 रुपीस इन्वेस्ट किए हैं। In second part we have to calculate his annual income. Annual income means in the form of dividend उसने कितनी इनकम एनुअली गेन की है। अब इसको आप अगर डायरेक्ट सॉल्व करना चाहें तो डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते हैं और टू स्टेप्स में चाहें तो टू स्टेप्स में भी कैलकुलेट कर सकते हैं। देखिए मैं इसमें टू स्टेप्स में कैलकुलेट करके दिखा रही हूँ। Annual income on one share will be equal to rate of dividend is 12%, 12% of face value. बस हमें ध्यान देना है dividend is applicable on face value, is calculated on face value. Face value is rupees 50. Income through one share is rupees 6 and he have 320 shares, then his total income will be equal to 320 multiply by 6. एक शेयर से वो 6 रुपीज अर्न कर रहा है तो 320 शेयर से वो अर्न करेगा 6 multiply by 320, 1920 rupees. In third part we have to calculate profit percent. Profit percent will be equal to profit, आप इसको इनकम भी कह सकते हैं, profit upon money invested multiply by 100. Profit percent is 10%. Question number 10. A man buys rupees 75 shares, means this is face value, at a discount of rupees 5. Market value will be face value minus discount. Premium अगर हमें गिवन है तो वो ऐड होता है, it means share up जा रहा है, और डिस्काउंट मीन्स शेयर डाउन जा रहा है तो डिस्काउंट माइनस करके हमें मार्केट वैल्यू मिलेगी। Company paying 20% dividend, rate of dividend is 20%. Find the market value of 120 shares. चलिए कैलकुलेट करते हैं। Market value of one share will be face value minus discount, that is rupees 60. Means जिस शेयर की ओरिजिनल कॉस्ट 75 रुपीज थी वो आज की डेट में रुपीज 60 में अवेलेबल है और उस टाइम पर उस आदमी ने उसके 120 shares बाय किए हैं तो टोटल कॉस्ट उसने कितनी पे की होगी? 60 मल्टीप्लाई बाई 120, 200. In second part we have to calculate his annual income in the form of dividend, उसने कितना अर्न किया। रेट ऑफ dividend हमें गिवन है 20%, means income through one share will be 20% of face value and he have 120 shares, then total annual income will be multiplied by 120. 1800 means share भले ही लॉस में जा रहा हो लेकिन उसके अकाउंट में रुपीज 1800 एनुअली गेन हो रहे हैं। In third part we have to calculate profit percent. Profit percent हमें कैलकुलेट करना है। शेयर लॉस में जा रहा है लेकिन वो अभी अपना शेयर सेल नहीं कर रहा है, उसके अकाउंट में जो मनी एनुअली ऐड हो रही है उस पर हमें परसेंटेज profit कैलकुलेट करना है। That is profit upon money invested multiply by 100. Profit means income. Profit is 1800, money invested उसने 120 shares परचेज किए थे जिसकी मार्केट वैल्यू थी 7200, मींस उसने इतना पैसा मार्केट में इन्वेस्ट किया था। Means his profit percent is 25%. Question number 11th, a man has 300 rupees 50 shares. Face value is rupees 50 and number of shares are 300 of a company paying 20% dividend. This is rate of dividend. Find his net income after paying 3% income tax. तो सबसे पहले हम टोटल इनकम कैलकुलेट करेंगे, then we have to calculate tax और इनकम में से टैक्स को माइनस करके हमें नेट इनकम मिल जाएगी। क्वेश्चन में गिवन हमें जो जो था वो हमने नोट डाउन कर लिया है। चलिए अब कैलकुलेट करते हैं his total annual income. Income through one share will be 20% of face value and number of shares are 300, means total income will be this multiplied by 300. His total income is 3000 rupees. अब उसको इस मनी के ऊपर टैक्स पे करना है by the rate 3%. Tax paid will be 3% of 3000, 90 rupees. Then his net income, उसके पास क्या बचा?
Three three thousand rupees उसने अर्न किए थे, 90 रुपीज उसको टैक्स के पे करने पड़े। Then net income will be 3000 minus 90, 1910 rupees. Question number 12. A company pays a dividend of 15%. This is the rate of dividend on its 10 rupees shares. 10 rupees shares means this is the face value of the share from which it deducts income tax at rate of 22%. जितनी भी मनी अर्न की जाएगी थ्रू dividend उस पर इस रेट से टैक्स पे करना होगा। Find the annual income of a man who owns 1000 shares of this company. पहले जो क्वेश्चन में गिवन थिंग्स हैं उनको हम नोट करते हैं। Rate of dividend 15%, face value rupees 10, rate of income tax is 22% and number of shares 1000. Now total annual income, annual income from one share will be, rate of dividend is 15% means 15% of face value, and total income will be, multiply this by number of shares in this question by 1000. Total annual income is 1500. Now tax paid, that will be 22% of income, means rupees 330. Then net income will be 1500 उसने अर्न किए थे, 330 रुपीज उसने टैक्स पे कर दिया, मीन्स उसके पास जो इनकम है that is 1500 minus 330 rupees 1170. 13. A man invests rupees 8,800 in buying shares of a company of face value rupees 100 each at a premium of 10%. Premium इस बार हमें परसेंटेज की फॉर्म में गिवन है। If he earns rupees 1200 at the end of year as dividend, 1200 is total dividend, then find the number of shares he has in his company. चलिए पहले फर्स्ट पार्ट ही सॉल्व करते हैं। जो कुछ हमें क्वेश्चन में गिवन है पहले हम उसको नोट डाउन करेंगे।
अब देखिए मनी इन्वेस्टेड हमें गिवन है 8800, मींस उसने इतना पैसा इन्वेस्ट किया और market value of the share will be face value plus premium. तो हम पहले मार्केट वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, then number of shares will be money invested divided by market value. Face value is 100 and premium is 10% of face value is 110 rupees. Now number of shares, एक शेयर के लिए उसने 110 रुपीज पे किया और टोटल उसने 8800 पे किया, means number of shares are money invested divided by market value of one share. 8800 divided by 110 means number of shares are 80. उसने 80 shares purchase किए थे। In second part we have to calculate dividend percent per share. Rate of dividend हमें कैलकुलेट करना है और हमें ये गिवन है कि in the form of dividend उसने 1200 टोटल अर्न किए हैं। Let rate of dividend is X percent. Total dividend will be X percent of face value and multiply by 80. This is dividend on one share and, uh, he have 80 shares, then his dividend will be 80 multiplied by X percent of face value and total dividend is 1200. हमें क्वेश्चन में गिवन है कि उसने in the form of dividend 1200 earn किया है। 15 means rate of dividend is 15%. Question number 14. A man invests rupees 1680 in buying shares of nominal value rupees 24 and selling at 12% premium. Nominal value of the share is 24 and at present share is available at 12% premium. The dividend on the share is 15% per annum. Calculate the number of shares he buys. Money invested 1680, nominal value of the share is rupees 24, premium 12% and rate of dividend 15%. In first part we have to calculate number of shares. अगर हमें व-, एक शेयर की कॉस्ट नोन हो जाए तो हम 1680 जो उसने टोटल मनी इन्वेस्ट की है उसे वन शेयर की कॉस्ट से डिवाइड करके number of shares find out कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे market value of one share, जिस वैल्यू पर उसने परचेज किए हैं।
That is face value, nominal value plus premium. Market value of one share is rupees 26.88. Then number of shares, number of shares equal to money invested upon market value of one share. Money invested is rupees 1680 and market value of one share is 26 rupees 88 paisa. On solving you will get number of shares are 62.5. In second part we have to calculate the dividend he receives annually. Rate of dividend is 15% and the nominal value is 24. Dividend is equal to dividend on one share will be 15% of nominal value and total dividend will be this multiplied by 62.5 because the number of shares are 62.5. Total dividend is rupees 225. Question number 15. By investing 7,500 in a company paying 10% dividend, an annual income of rupees 500 is received. This is total dividend. What price is paid for each rupees 100 share? Face value of the share is rupees 100. तो हमसे पूछा गया है कि एक शेयर के लिए उसने कितना पे किया, मींस मार्केट वैल्यू। तो देखिए उसका टोटल इन्वेस्टमेंट है 7500। अगर हमें नंबर ऑफ Shares पता चल जाए तो हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि उसने एक शेयर के लिए कितना पे किया। मींस हमें नंबर ऑफ Shares कैलकुलेट करना है, उसके लिए हमें रेट ऑफ dividend गिवन है और टोटल dividend गिवन है। चलिए पहले जो गिवन है उसको नोट डाउन करते हैं। Money invested 7500, rate of dividend 10%, annual income 500 rupees and face value of the share is rupees 100. अब देखिए टोटल annual income अगर हम कैलकुलेट करें that will be equal to number of shares multiply by dividend on one share, that is 10% of face value. Suppose number of shares are n, then face value is given 100 and total income हमें given है 500.
N is equal to 50 means number of shares are 50. उसने 50 shares परचेज किए, टोटल मनी पे की 7500 मींस नंबर ऑफ मींस उसने एक शेयर के लिए कितना पे किया होगा? Market value of one share is equal to money invested divided by total number of shares. आप फॉर्मूले लर्न मत करिए, आप इसके प्रोसेस को समझिए और उसके बाद सॉल्व करिए। आपकी पॉकेट में 7500 रुपीस हैं और आपको 50 shares आपने परचेज किए हैं, तो एक शेयर के लिए आपने कितना पे किया? 150 रुपीस। यही आपसे क्वेश्चन में कैलकुलेट करवाया गया था। आज के लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।